हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई सढ़ाई आपकी एकदम ज़ोरों से चल रही होगी, क्योंकि पाँच दिसंबर बहुत नज़दीक है, बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है। समझिए कि डेढ़ महीने मान लीजिए, पैंतालीस से पचास दिन बचे हुए हैं, बहुत ज़्यादा समय नहीं है और पढ़ना आपको भी ढेर सारा है। जीएस में भी, हिंदी में भी, current affairs में बहुत सारी आपको रिवीजन करनी है, बहुत सारे आंकड़े देखने हैं, अभी बहुत सारा आपको मैटर हमें देना भी है ग्रुप में, ठीक है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि Polity यानी कि संविधान और राज्य व्यवस्था को हम कैसे पढ़ें, और चूँकि Polity एक ऐसा विषय है जिसमें हम 100 परसेंट कर सकते हैं। हालाँकि देखिए इतिहास में तो कभी-कभी एक दो प्रश्न ऐसे आ भी जाते हैं और पता नहीं एग्जाम ने वो जो पेपर सेटर है वो खोज के ऐसे प्रश्न एक दो लाता है कहीं से उलझाने के लिए, लेकिन मुझे लगता कि Polity यानी कि संविधान में अगर आपने ठीक-ठाक तैयारी की है, अच्छे से रिवीजन की पढ़ाई की है, तो शायद आपका प्रश्न कोई गलत नहीं होना चाहिए। और अगर Polity में आपका प्रश्न गलत होता है तो मतलब आपकी तैयारी अच्छी नहीं है। तो इसलिए Polity में आपका कोई प्रश्न गलत ना हो, 10, 12, 15, 20 जितने भी सवाल आएँ सारे प्रश्न आप हल करके आएँ, सही करके आएँ। तो उस संबंध में आपको हम पूरा रणनीति बताएँगे कि कैसे आपको Polity पढ़नी है, कहाँ से आपको पढ़नी है, आपके सोर्सेज क्या होंगे, कैसे आप 100% यानी कि 15 अगर क्वेश्चन Polity का आते हैं 15 के 15 आप सही कैसे मार सकते हैं। चूँकि निगेटिव मार्किंग है तो आपको उसका भी ध्यान रखना है कि अगर आपके प्रश्न अगर गलत होते हैं तो उसका इफेक्ट आपके सही प्रश्नों पर भी पड़ेगा। तो आज हम वही टॉपिक के बारे में बात करें, कौन-कौन से टॉपिक आपको टच करने हैं जहां से सवाल अक्सर पूछे जाते हैं, हमेशा पूछे जाते हैं, चाहे वो समीक्षा अधिकारी परीक्षा हो, पीसीएस की हो, फिर या आपकी लोअर पीसीएस परीक्षा हो, इन टॉपिक से, इन जगहों से हमेशा आपसे सवाल पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो उसी संबंध में बात करेंगे। बाकी समय बहुत कम बचा हुआ है तो आपको पढ़ना बहुत है, तो ये इतने मैंने टॉपिक लिखे हुए, इन पर सब पर हम बात करेंगे और ये सारे टॉपिक आपको हमारे नोट्स में यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप लोगों ने लिए हैं, जिन्होंने नहीं लिए हैं वो लोग ले सकते हैं यहाँ से। और Test Series भी आरओ की चल रही है, उसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। पीसीएस की सीरीज चल रही है, पीसीएस बहुत समय कम बचा हुआ है, तो लास्ट मोमेंट पर आप लोग इसकी जो है तैयारी कर सकते हैं, जो इसको ज्वाइन कर सकते हैं पीसीएस की सीरीज को। और आरओ सीरीज तो अभी समय ही, तो आप कभी भी ज्वाइन कर लीजिए, लेकिन अगर आप अभी जल्दी से ज्वाइन कर लेंगे तो दो तीन बार उसकी आप रिवीजन भी कर पाएंगे, जो कि उसमें सोल्यूशन भी दिया रहता है, आंसर भी दिए रहते हैं प्रॉपर, ठीक है। और नोट्स भी आपको यहाँ पर कंप्लीट मिल जाएंगे। तो इस नंबर पर आप 6393350769 इस नंबर पर आप लोग संपर्क करके सीरीज के लिए, नोट्स के लिए संपर्क कर सकते हैं, ठीक। चलिए, तो इतिहास में हम लोगों ने जो लास्ट टॉपिक छोड़ा था, भारत का संवैधानिक विकास, तो वहीं शुरुआत करते हैं, क्योंकि जैसे हमारा आज़ादी, हमको आज़ादी मिलती है, अंग्रेज चले जाते हैं, तो हमारे, हमें जो है क्या होता है, संविधान बनाना होता है, देश को चलाने के लिए संविधान की आवश्यकता की पड़ती है कि मतलब किन नियमों कानूनों के आधार पर ये हमारा देश चलेगा। को कुछ नियम कानून बनाने हैं, कुछ व्यवस्थाएँ बनानी हैं ताकि एक सिस्टम बन जाए और उसी के आधार पर हमारा देश चलता रहे, ठीक है। तो काफ़ी चीज़ें हमने पुरानी ही ली हैं, जो 1935 का नियम था काफ़ी चीज़ें वहाँ से ली हैं क्योंकि वो भी काफ़ी अच्छी थी। कुछ अंग्रेज़ों की चीज़ें ले ली हैं और कुछ नई जोड़ करके, कुछ अन्य देशों से लेकर के, तो इस प्रकार से मतलब पूरा संविधान का ढांचा बनाया गया और संवैधानिक विकास की यात्रा प्रारंभ हो गई। तो यहाँ पर बहुत सारे अधिनियम हैं, कुछ एक्ट हैं, तो वो सब आपको मतलब कुछ ही है, अगर पढ़ लेंगे तो ठीक है, वरना एक्चुअली में ये वाला टॉपिक बड़ा बोरिंग टाइप का होता है, आपने पढ़ा भी होगा, बड़ा बोरिंग होता है। अगर पढ़ेंगे तो ठीक है, नहीं पढ़ेंगे तो कुछ बिगड़ा नहीं जा रहा है, ठीक है। <coughs> चलिए फिर आगे आते हैं हम लोग, जहाँ से आपको मेन पढ़ाई शुरू करनी है वो है आपकी उद्देश्य का प्रस्तावना यानी कि प्रियम्बल। तो प्रस्तावना हम आपको पढ़ा चुके हैं, आप कई टॉपिक इससे प्रस्तावना हो गया, आपकी जो है नागरिकता हो गई, मूल अधिकार हो गया, डीपीएसपी हो गया, ये सब आपको हम पढ़ा चुके हैं, ठीक है। संविधान में भी हाल ही में रिवीजन में, बाकी उस समय जब Polity मैंने पढ़ाई थी तब तो सारे वीडियो आपको मैंने दिए थे, पूरी कंप्लीट Polity पढ़ाई थी। तो यहाँ पर आपको प्रस्तावना को, अब जितने टॉपिक यहाँ लिखे हैं ना, मतलब इन टॉपिक को आपको टच करना है और अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। रिवीजन करनी है। रिवीजन करने के स्रोत कोई भी हो सकते हैं, आ, आपके नोट्स जो आपने बनाए हों वो हो सकते हैं, या किसी अन्य जगह से आपने नोट्स लिए हों वो हो सकते हैं, हमारे अगर आपने नोट्स लिए हैं वो हो सकते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगा कि इस समय किताबें पढ़ने का, एनसीईआरटी पढ़ने का समय नहीं है। पता चले आप जो है लक्ष्मीकांत लेके बैठ जाओ, आप डीडी बसु लेके बैठ जाओ, ऐसी गलती कभी मत कीजिएगा। इस समय आपको किताब नहीं पढ़नी है, नोट्स की रिवीजन करनी है। नोट्स किसी के भी जिसने की भी आपने लिए हों, खुद के बनाए हों, जो भी हों, उनसे आपको रिवीजन करनी है, ठीक। किताबें मत पढ़िएगा, इसमें ऐसी गलती मत करिएगा, नहीं तो सारा समय उसी में चला जाएगा और कुछ नहीं होगा। क्योंकि आप देखिए Polity के लिए हमने कितना समय दिया है, शायद चार पाँच दिन का समय दिया है कि आपको इतने दिनों में ख़त्म करना है, ठीक, और इतने सारे टॉपिक हैं। इसके बाद संविधान के स्रोत यानी जो हमारा संविधान बना है, किन किन देशों से कौन कौन सी चीज़ें ली गई हैं, उन पर आपको फोकस करना है, ठीक। इसके अलावा संविधान सभा, संविधान सभा की निर्माण प्रक्रिया क्या थी और संविधान सभा के लिए प्रमुख समितियां कौन-कौन सी थीं, इन पर आपको ध्यान देना है कि सबसे पहले संविधान सभा कौन थी, किस तारीख को होती थी, कितने लोग थे शामिल, कौन अध्यक्ष था, कौन उपाध्यक्ष था, तो ये पूरा निर्माण प्रक्रिया, उसकी समितियां वगैरह, कौन-कौन सी समिति हैं, किस समिति के अध्यक्ष कौन है, ये सब आपको देखना है, ठीक। इसके बाद संविधान के प्रमुख भाग जो 22 भाग हैं उसमें से 22 नहीं पढ़ना, जो इंपॉर्टेंट हैं, ठीक, वो आपको पढ़ने हैं। इसके अलावा अनुसूचियां जो 12 अनुसूचियां हैं, 12 की 12 आपको रटी होनी चाहिए, ठीक है। मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं, वर्तमान में कितनी है, कौन अनुसूची किससे संबंधित है, ये मिलाने कभी-कभी आता है, कभी-कभी कथन कारण में आता है, कभी-कभी सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो 12 की 12 अनुसूचियां आपको रटी होनी चाहिए कि किसमें क्या है, जिसमें जो आपकी वो जो उसमें आपकी वो है ना, जिसमें आपके समवर्ती सूची है, संघ सूची है और राज्य सूची है। समवर्ती सूची में राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची, ठीक है। तो उसमें मतलब कितने विषय पहले थे, अभी कितने हैं, किसमें किसमें हटाए गए, किसमें जोड़े गए, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक। इसका जो भाषाएँ वाले हैं, भाषाएँ वाली जो अनुसूची है, तो भाषाएँ कितनी थी मूल संविधान में, फिर किस संशोधन में कितनी जोड़ी गई, फिर किस संशोधन में कितनी जोड़ी गई, वर्तमान में कितनी हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद आपकी राज्य एवं संघराज्य, वर्तमान में कितने राज्य हैं और संघराज्य कितने हैं, किस संविधान संशोधन द्वारा, जैसे सिक्किम है, हरियाणा है, अभी जम्मू जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख, जो ये सब जो नए बने हैं, और आपका दमन दीव को और दादरा नगर हवेली को मिला करके एक कर दिए गए, ये सारे संविधान संशोधन वगैरह जो है आपको देखने हैं कि किस अनुच्छेद के तहत और किस संविधान संशोधन के तहत इनको ऐसा किया गया है। नागरिकता में आपको बस मूल मूल चीज़ें पढ़नी हैं। इसके बाद हमने पढ़ाया भी, हालांकि आप वीडियोज़ का देख सकते हैं, वर्तमान में ही मैंने दो चार दिन पहले पढ़ाया है। मूल अधिकार आपके फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, आपको पूरा पढ़ना है। डीपीएसपी राज्य के नीति निदेशक तत्व, ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। मूल कर्तव्य आपके कितने हैं और ये सब सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। मूल कर्तव्य भी काफ़ी अच्छा, मतलब कि जो इक्यावन का में रखे गए आपके, ये सब आपको पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आपको आना है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति, अब यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट हो रहे हैं। आपका राष्ट्रपति हो गया, उपराष्ट्रपति हो गए, केंद्रीय मंत्री परिषद, इसी में प्रधानमंत्री भी आपका आ जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट तीनों टॉपिक हैं। इसके बाद संसद में आ जाइए। संसद में राज्यसभा आपको पढ़ना है, लोकसभा, और ये राज्यसभा और लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं, ठीक है, और इनकी जो राज्यसभा लोकसभा का जो निर्माण कैसे होता है, कितने सदस्य हैं, कैसे कैसे वो मनोनीत किए जाते हैं, किन किन क्षेत्रों से आते हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए। और उसकी जो राज्यसभा लोकसभा की जो संचालन प्रक्रिया, कैसे संचालन होता है, अगर लोकसभा अध्यक्ष नहीं है तो कौन अध्यक्षता करेगा, राज्यसभा का अगर जो सभापति नहीं तो कौन सभा वो अध्यक्षता करेगा, ठीक है। तो ये सब आपको पता होना चाहिए। आइए राज्य विधानमंडल, जिसमें आपको विधानसभा और विधान परिषद के बारे में, यानी कि विशेषता विधानसभाएं मतलब भारत में कितने राज्य, विधानसभा तो भाई सभी में है, कितने राज्यों में विधान परिषद हैं, यानी जहाँ पर दो सदनीय विधानमंडल है, ठीक है। पहले कहाँ पर थी, फिर ख़त्म कर दी गई है, वर्तमान में कहाँ पर होने वाली है, और विशेषता यूपी की जो विधानसभा है, कितनी सीटें वगैरह हैं, ये सब जो है आपको जान लेना है। यूपी की जो विधान परिषद है उसके बारे में आपको जानना है, ठीक। फिर आपको राज्यपाल के बारे में भी पढ़ना है। सुप्रीम कोर्ट यानी न्यायपालिका में आते हैं, सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय और अधीनस्थ न्यायालय, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको पढ़ना है इसके बारे में अच्छे से। सुप्रीम कोर्ट में कितने जज होते हैं, कॉलेजियम व्यवस्था क्या होती है, high court कितने हैं, किन किन high court में खंडपीठ है, और जो है जो इस समय वर्तमान में कौन से मुख्य न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट के, वर्तमान में कितने जज हैं, कितनी महिला जज हैं, ठीक है, कितने की कमी है, कितना कोरम होता है, और कि किस संविधान संशोधन द्वारा या किस नियम के तहत जजों की संख्या बढ़ाई गई या घटाई गई है, ये सब आपको पढ़ना है। सब आपको सब आपको नोट्स में या जो भी किताबें हैं, जो भी आपने रेफर की हैं, सब उसमें आपको मिलेगा, ठीक। इसके बाद महान्यायवादी, महाधिवक्ता और क्या यानी भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ये बहुत इंपॉर्टेंट तीनों चीज़ें हैं, न्यायवादी, महाधिवक्ता और सीएजी, इसको पढ़ना है। वित्त आयोग अनुच्छेद 280 के बारे में अच्छे से जान लेना है। केंद्र राज्य संबंध, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किस भाग में आता है, किस अनुच्छेद में आता है केंद्र राज्य संबंध, इसके बारे में। और इसके बाद आपका निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324, राजभाषा आपकी आ जाएगी, ठीक है। स्थानीय स्वशासन यानी पंचायतें हैं, जो नगर पंचायत है, नगर पालिका, ग्राम पंचायत, इन सब का जो है कैसे गठन होता है, क्या ये होते हैं इसके बारे में। फिर आपका योजना आयोग तो वर्तमान में है ही नहीं, और नीति आयोग यानी कि लेकिन पढ़ना है आपको, योजना आयोग कब बना था, क्यों बनाया गया था, फिर उसको कन्वर्ट कर दिया गया नीति आयोग में, कब किया गया, मतलब क्या परिवर्तन हुआ, योजना आयोग में क्या प्रावधान थे, नीति आयोग में क्या प्रावधान किए गए, एनडीसी यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद जो भी वर्तमान में भी इसके बारे में पढ़ना है। आपात उपबंध, कितने प्रकार के आपातकाल हैं, वित्तीय आपात है, राष्ट्रीय आपात है, या मतलब जो भी राष्ट्रपति शासन है, तो ये सब जो है आपको पढ़ना है कि कहाँ पर राज्यों में क्या व्यवस्था है, केंद्र शासित प्रदेशों में क्या व्यवस्था है, जम्मू कश्मीर में क्या व्यवस्था थी, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना है, ठीक है। किन अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है, वित्तीय आपात अभी तक कितनी बार लगा है, या कि, किन राज्यों में जो है, यूपी में अब तक कितने बार रा, राज्यपाल शासन या राष्ट्रपति शासन लग चुका है, ये सब पढ़ना है। राजनीतिक दल आपको देखने हैं कि वर्तमान में कितने राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं, है ना, और कैसे उनका निर्माण होता है, कौन उनको चुनाव चिन्ह का आवंटन कैसे होता है, ये सारी प्रक्रिया। राष्ट्रीय प्रतीक हमारे भारत के कौन-कौन से, कहाँ से लिए गए, क्या उनका मतलब है, ये सब देख लेना है, ठीक है। राष्ट्रीय प्रतीक मतलब अब उसमें पशु और पौधा, फूल, झंडा, आपका राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय गान, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, समझे ना, राष्ट्रीय प्रतीक जितने भी हैं। फिर संविधान संशोधन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर बुक में हर किसी ना किसी में जो है कि बाहर एक लास्ट में एक लिस्ट दी होती है प्रमुख अनुच्छेदों की और प्रमुख संशोधनों की, तो वो आपको पढ़ लेना, ठीक है। हालांकि जो अभी लास्ट से कि निन्यानवे संशोधन से लेकर के जो अभी तक वर्तमान में जितने संशोधन हुए हैं, ये जो भी आपके पाँच छः सात संशोधन हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, वो आपको देख लेना है। और लास्ट में संसदीय समितियाँ, ठीक है, जैसे कि आपकी लोक लेखा समिति हो गई है ना, और कई प्रकार की समितियाँ हैं।
वित्तीय समितियाँ भी हैं और भी संसद से संसदीय समितियाँ हैं संबंधित हैं उससे, राज्यसभा से, लोकसभा से, राज्यसभा के कितने मेंबर होंगे, लोकसभा के कितने मेंबर होंगे, उनका कार्य क्या होता है, कैसे वो भंग होती हैं, है ना। अनुसूचित जात पर समितियाँ हैं, पिछड़ा वर्ग पर समितियाँ हैं, तो ये जो है कुछ अनुसूचित जात और पिछड़े वर्ग के लिए कुछ विशेष उपबंध किए गए हैं, तो ये सब आपको देख लेना। तो इतने टॉपिक तो आपको कम से कम Polity में पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक। पंचायती राज भी आप देख सकते हैं, हालांकि स्थानीय स्वशासन में बोला ना तो यहाँ पर पंचायती राज आपका आ जाएगा, देख लेना कि पंचायती राज व्यवस्था क्या है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको पढ़ना ही पढ़ना है, तब आपके जाके Polity कंप्लीट होगी। अच्छे से रिवीजन करना है, Test Series को हल करना है। नोट्स नहीं लिया है तो आप लोग यहाँ से ले सकते हैं, जहाँ पर आपको संविधान की सारी चीज़ें यहाँ पर आपको एकदम से पूरा बाकायदा लिखी हुई मिलेंगी, पूरा प्रिंटेड नोट्स मिलेगा, ठीक। तो इतना आपको पढ़ना है, आप जैसे भी पढ़ें लेकिन पढ़ना पढ़ना तभी आप Polity में हंड्रेड परसेंट नंबर लेकर के आ सकते हैं, ठीक। अब जो आपका बचा है साइंस बचा है, साइंस में आपको कैसे पढ़ना है, बायोलॉजी कैसे पढ़नी है, फिजिक्स और केमिस्ट्री कैसे पढ़नी है, ये आपको बताना है। और इसके बाद आपका बचा है इकोनॉमिक्स में, तो देखिए इकोनॉमिक्स में कुछ ज़्यादा है नहीं, ठीक है। घटना चक्र को एक बार रिवीजन कर लीजिए इकोनॉमिक्स के लिए। बाकी बजट वगैरह हम आपका केंद्र का बजट, यूपी का बजट, इकोनॉमिक सर्वे, करंट के डेटा, ठीक है, ये सब आपके लिए आपको हम दे ही चुके हैं, तो ये भी आपको पढ़ लेना है, ठीक। बाकी इकोनॉमिक्स में बहुत ज़्यादा गहराई में जाने का आवश्यकता नहीं है, बस घटना चक्र से एक दो बार रिवीजन कर लीजिए, हो जाएगा, ठीक है। इन्वायरमेंट के लिए मैंने बताया था कि घटना चक्र वाला आपको पढ़ लेना, ठीक। हालांकि एनवायरनमेंट का नोट्स हमने स्पेशली बनवाया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब नोट्स अच्छा बनवाया है कई चीज़ों को शामिल करके, जिसमें कि जैसे कि सबसे अच्छी जो बुक मानी जाती है एनवायरनमेंट की वो आपकी है इराक भरूचा, ठीक है। तो उस बुक को हमने रेफरेंस बुक मान करके और Polity का पूरा नोट्स बनवाया था, ठीक है। तो आप लोग वो नोट्स भी देख सकते हैं, ले सकते हैं कि अगर आपको अच्छा लगे आप पढ़ सकते हैं। पीसीएस के लिए आरओ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वो नोट्स है, आप लोग देख सकते हैं। और आपका साइंस के बारे में बता देंगे, फिर बताएंगे आपको यूपी स्पेशल के बारे में कौन कौन सी चीज़ें आपको जो इंपॉर्टेंट है, हालांकि उसमें थोड़ा हम पढ़ाएंगे भी यूपी स्पेशल। और फिर बचा आपका current affairs हिंदी। तो ये इसी तरह से जो है आपको हम जानकारी देते रहेंगे, आप लोग बस पढ़ते रहिए किसी प्रकार से, जैसे भी हो एकदम से रात दिन एक कर दीजिए, अधिकतम घंटे निकालिए, बारह चौदह घंटे पढ़िए भैया सब लोग, ठीक है, तभी जाके परीक्षा पास होगी। बस प्री लोग आप लोग पास करें, बस मेंस की पर तैयारी की जाए। दस अप्रैल को आपका मेंस होने वाला, दस अप्रैल दो हज़ार बाईस को आपका मेंस होने वाला है, ठीक। तो जो है बस इतने में तैयारी हो जाएगी, चार महीने का समय मिलेगा, पाँच दिसंबर से दस अप्रैल तक बहुत अच्छी तैयारी मेंस की हो जाएगी। बढ़िया, हम लोग मिलकर तैयारी करेंगे, निबंध निबंध लिखा जाएगा, पत्र वत्र बाकायदा लिखा जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में, नमस्कार, धन्यवाद।